स्वामी प्रसाद मौर्य ने पार्टी बनाते ही बहन mayawati को लेकर ये क्या कह दिया। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं national Chaupal. देश में चुनाव नजदीक है। 2024 के चुनाव को ध्यान में रखते हुए राजनीतिक गलियारों में जिस प्रकार एक राजनीतिक उठापटक बड़े पैमाने पर शुरू है, ऐसे में खासतौर पर बात करेंगे अगर समाजवादी पार्टी की, तो समाजवादी पार्टी में जिस प्रकार तमाम नेता लगातार समाजवादी पार्टी को छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं, दर्जनों की संख्या हो चुकी है, एक के बाद एक तमाम राजनीतिक पार्टियों के जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं पार्टी को छोड़ते हुए नजर आ रहा है, जिसमें सबसे अव्वल नंबर पर समाजवादी पार्टी नजर आती है। और समाजवादी पार्टी से अपने महासचिव पद से इस्तीफा देने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य ये पहले शख्स बने। उसके बाद में तमाम तरीके के जो बड़े नेता जो समाजवादी पार्टी में मौजूद थे, उन्होंने भी समाजवादी पार्टी को अब कहीं ना कहीं इस्तीफा देना शुरू कर दिया है, समाजवादी पार्टी से अब दूरी बना ली है। ऐसे में स्वामी प्रसाद मौर्य का समाजवादी पार्टी को छोड़ने के बाद में तमाम जो एक इस्तीफा लिखा गया, कई बातें उसमें दर्ज थी, जहां पर स्वामी प्रसाद मौर्य का बड़े पैमाने पर कहना था कि स्वामी प्रसाद मौर्य के साफ तौर पर इस्तीफे के अंदर में जो चीजें लिखी थी, उनका ये कहना था कि जिस तरीके से पार्टी के दूसरे जो महासचिव है वो कुछ अगर बात कहते हुए तो पार्टी की लाइन बन जाती है, लेकिन अगर मेरे द्वारा कोई बात अगर कही जाती है तो मेरा व्यक्तिगत बताया, बयान बताया जाता है। जो पार्टी के छुट भैया नेता है वो पार्टी के महासचिव पद रहने वाले व्यक्ति मतलब मेरे ऊपर में जो आरोप लगाते हैं और कहा कहते हैं कि जो स्वामी प्रसाद मौर्य जो भी बात कह रहे हैं वो उनका व्यक्तिगत बयान है। लेकिन ऐसे में तमाम पार्टी के दूसरे जो महासचिव उनके ऊपर कही गई तमाम बातों को लेकर इस प्रकार की टिप्पणी नहीं की जाती। उन्होंने तमाम बड़े आरोप akhilesh yadav और इसी के साथ साथ पार्टी के जो महासचिव है रामगोपाल यादव, शिवगोपाल यादव, शिवपाल यादव, इन ऊपर, इनके ऊपर में लगाने का काम किया और इसके साथ साथ अपनी पार्टी का उन्होंने इस्तीफा दिया। जब उन्होंने अपनी पार्टी का इस्तीफा दिया, समाजवादी पार्टी को उन्होंने इस्तीफा दिया, उसके बाद उन्होंने अपनी खुद की एक पार्टी बना ली। उस पार्टी का नाम उन्होंने रखा राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी। और इस पार्टी के बाद में जिस तरीके से तमाम लगातार उनके बयानबाजी देखने को मिल रही है और इसी बयानों के मद्देनजर रखते हुए उन्होंने बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन mayawati को लेकर भी तमाम बड़ी बातें कही। बहन mayawati को लेकर स्वामी प्रसाद मौर्य ने क्या कुछ कहा वो तमाम चीजें भी आपको रूबरू करवाऊंगा और बताऊंगा कि आखिर किस तरीके से अब स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस मसले को लेकर अपनी बड़ी प्रतिक्रिया दी है। बता दें कि वरिष्ठ पत्रकार नदीम लिखते हैं कि नई पार्टी बनाने के बाद एक न्यूज वेबसाइट के को दिए हुए इंटरव्यू में स्वामी प्रसाद मौर्य जी ने कहा है कि एक ऐसे प्रशासक मुख्यमंत्री बहन मायावती जी की बराबरी न कोई कर पाया है और न कोई कर पा रहा है। तो यहाँ पर जिस तरीके से बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती की जमकर तारीफ करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य यहाँ पर नजर आए हैं, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी से अपनी राजनीतिक करियर की शुरुआत के या फिर अपनी राजनीति को मजबूत करने करने का काम जिस प्रकार स्वामी प्रसाद मौर्य के जरिए किया गया, जो विचारधारा उन्होंने स्वामी अपने बहुजन समाज पार्टी से जो सीखी और उसी विचारधारा को लेकर वो कहने के समाजवादी पार्टी में दाखिल हुए, लेकिन विचारधारा को मजबूत करने का काम स्वामी प्रसाद मौर्य लगातार करना चाहते थे, लेकिन समाजवादी पार्टी और स्वामी प्रसाद मौर्य की रणनीति को कहीं ना कहीं वो पचा नहीं पाए या फिर उसको कहीं ना कहीं समझ नहीं पाए। ये तमाम बातें कहने की समझ में आ रही है और इसी के आधार पर अब स्वामी प्रसाद मौर्य अपने दिल की बात कहने की जुबान पर आते हुए उनके समझ में आती है कि उन्होंने बताया कि नई पार्टी बनाने के बाद में एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि किस तरीके से कुशल प्रशासक के तौर पर बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती मुख्यमंत्री के तौर पर हुई और जो बराबरी उनके अब कोई कर नहीं पाया है और न कर पा रहा है। तो ये बात है जिस प्रकार स्वामी प्रसाद मौर्य ने अपनी नई पार्टी बनाने के बाद कही है और बहन मायावती को लेकर उन्होंने तमाम वो बड़ी बातें कही। समाजवादी पार्टी में akhilesh yadav को लेकर उन्होंने ये भी कहा कि जिस प्रकार वर्तमान स्थिति में 111 विधायक akhilesh yadav समाजवादी पार्टी के पास में है, उसमें से 70 से पचहत्तर फीसदी ऐसे विधायक है जो उनके कारण ही समाजवादी पार्टी में विधायक बन पाए हैं। उन्होंने जो काम किया उसके कारण ही अब समाजवादी पार्टी में परिणाम देखने को मिले हैं। इसके साथ साथ बहन मायावती को लेकर जो तारीफ जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य की की गई है, स्वामी प्रसाद मौर्य ने किया है, अब इस तारीफ को लेकर आने वाले भविष्य में क्या कुछ अनुमान है या फिर इस बयानों के पीछे वास्तविकता क्या है, वास्तविकता भी समझना होगा। लेकिन समय के मुताबिक देखा जाए तो जिस तरीके से जो बयानबाजी करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य समाजवादी पार्टी में नजर आए, लेकिन वक्त के मुताबिक बहुजन समाज पार्टी और एक अनुशासित पार्टी, एक एड्रेस पार्टी है, जो बहुजन समाज पार्टी के तमाम जो नेता है वो अपनी बात बहुत ही समझ समझ कर और सोच कर कहने के कहते हुए नजर आते हैं, क्योंकि किसी भी तरीके से अगर बेबुनियाद तौर पर बातें बहुजन समाज पार्टी के तमाम पदाधिकारियों के माध्यम से कही जाती है तो उन्हें निष्कासित कर दिया जाता है। पार्टी के गलत, पार्टी विरोधी गलत विरोधी गतिविधियों में कहने के उनको पाया जाता है, उनके ऊपर में कड़ी कार्रवाई की जाती है। और इसीलिए एक सबसे बड़ी बात यही देखी जाती है कि बहुजन समाज पार्टी के तमाम पदाधिकारी है, जो नेता है, वो अपनी बात बड़े संभल कर करते हुए नजर आते हैं, सोच समझ कर कहते हैं। और खास तौर पर अगर बात करेंगे बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती, बहन मायावती के जरिए जो भी बातें कही जाती है वो तमाम बातें बहन मायावती कहीं ना कहीं लिख कर या फिर पढ़कर ही वो अपनी बातें कहती है, क्योंकि इस देश का जो मनुवादी जातिवादी मीडिया है वो कहीं ना कहीं अपनी बातों को या बहन मायावती खास तौर पर बहुजन समाज से आने वाले नेताओं के द्वारा कही गई बातों को व्यर्थ का अर्थ का जो मतलब का भी मतलब निकालने का काम करते, तमाम तरीके से बातों को घुमाकर गलत तरीके से प्रस्तुत करने का काम करते हैं और इसी के आधार पर बहन मायावती के जरिए जो पढ़कर बातें कही जाती है वो उनके स्वास्थ्य के साथ साथ कहीं ना कहीं तकनीकी तौर पर या फिर मीडिया में सही शब्दों का उपयोग किया जाए, सही शब्द मीडिया में जाए, इसीलिए भी बहन मायावती तमाम बातें इस प्रकार की करते हुए नजर आती है। तो स्वामी प्रसाद मौर्य के जरिए बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती, इनकी जो जमकर तारीफ की गई इसको लेकर आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे national Chaupal के साथ, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम। जय।